हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Abid Akay and welcome to Techsore. अगर आपके कंप्यूटर या लैपटॉप में Microsoft Store एप्लीकेशन नहीं चल रही है तो इसे कैसे ठीक करें यहां पर मैं आपको बताऊंगा। वीडियो ध्यान से देखते रहिए। देखिए, अगर आपका विंडोज 10 है या विंडोज 11 है या फिर कोई दूसरा विंडोज है, तरीका सब में सेम होगा, बस थोड़ी चीजें इधर-उधर हो सकती हैं। तो सबसे पहले आप यहां पर स्टार्ट बटन पर आए, स्टार्ट बटन पे यहां पर, और इसके बाद यहां पर राइट क्लिक करें। यहां पर आपको सेटिंग्स में चले जाना है, सेटिंग्स में। इसके बाद यहां पर आप नीचे की तरफ आए, यहां पर आप देख पाएंगे ऐप्स, इस पर क्लिक कर लें। अब यहां पर है इंस्टॉल्ड ऐप्स, इस पर क्लिक कर लें। यहां पर आपको सर्च करना है store, S T O R E, store. इस तरीके से आप सर्च करेंगे तो यहां पर लिख कर आएगा रिलेटेड सेटिंग्स में सिस्टम कंपोनेंट्स, इस तरीके से, ठीक है। तो इस पे आप क्लिक कर लें। यहां पर आपको दिख जाएगा Microsoft Store, तो आपको यहां थ्री डॉट पे क्लिक करना है और एडवांस्ड ऑप्शन होगा, इस पर क्लिक कर ले। इसके बाद नीचे की तरफ आए, यहां पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा रीसेट का। तो रीसेट करने से जो भी गलत सेटिंग्स होगी आपके Microsoft Store की एप्लीकेशन में तो वो सही हो जाएंगी। तो आपको रिपेयर पे क्लिक करना है और यहां से अपने Microsoft Store को रिपेयर कर लेना है, ठीक है। तो ये रिपेयर हो गया है, इस तरीके से टिक आ जाएगा। इसके बाद ये करने के बाद नीचे रीसेट का ऑप्शन आता है, तो रीसेट पे क्लिक कर दें। देखिए, अगर आपने Microsoft Store में कोई डेटा Microsoft Store के अंदर कुछ स्टोर करके रखे होंगे, आईडी या कुछ होगा, तो वो हट जाएगा। तो आप बेफिक्र होकर ये कर लें, क्योंकि आप वापस से लॉगिन कर सकते हैं आईडी को, ठीक है। तो रीसेट पे क्लिक कर लें। देखिए रीसेट भी हो गया है। ये करने के बाद आप अपने, आ, कंप्यूटर या लैपटॉप को एक बार रीस्टार्ट कर लें। जो भी स्टेप मैं बताते जाऊं, जो भी फिक्स बताते जाऊं, हर बार आपको वो करने के बाद अपने कंप्यूटर लैपटॉप को एक बार रीस्टार्ट करके ऑन करना है और देखना है Microsoft Store ठीक हुआ है या फिर नहीं, ठीक है। इसके बाद यहां से बाहर निकल जाएं। इसके बाद दूसरा तरीका, आपको रन कमांड खोल लेना है। यहां पर देखिए, चाहे तो यहां पर राइट क्लिक करें स्टार्ट पे तो आपको यहां पर रन दिख जाएगा, या फिर आप window button window plus R को दबाकर रन ओपन कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आपको देखिए यहां पर जो मैं पेस्ट कर रहा हूं वही आपको भी पेस्ट करना है। wsreset.exe, आपको इसे पेस्ट करना है और ओके कर देना है, ठीक है। ओके करने के बाद यहाँ पर आप देखिए आपका Microsoft Store रीसेट हो जाएगा, जो भी उसके अंदर कैच होंगे, कैच डेटा होगा, वो सब रीसेट हो जाएगा। ठीक है, इस तरीके से ओपन भी हो जाएगा आपको Microsoft Store. ठीक है, देखिए अगर आपकी प्रॉब्लम अभी भी सॉल्व नहीं हुई है तो यहां पर आखिरी तरीका, आपको आना है यहां पर स्टार्ट बटन पे क्लिक करना है और सर्च के ऑप्शन पे आ जाना है। यहां पर लिखना है पावर शेल, इस तरीके से लिख लें पावर शेल। आपको यहां पर दिख जाएगा विंडोज पावर शेल, इस पे राइट क्लिक कर लें और रन एज एडमिनिस्ट्रेटर पे क्लिक करके ओपन करें। ठीक है, रन एज एडमिनिस्ट्रेटर पे, और यहां पर यस कर दें तो आपका पावर शेल खुल जाएगा। अब देखिए यहां पर आपको एक चीज पेस्ट करनी है, डिस्क्रिप्शन में मैं आपको ये कमांड दे दूंगा, आप वहां से कॉपी करके इस चीज को पेस्ट कर सकते हैं। तो मैं कंट्रोल वी दबा के मैं पेस्ट कर देता हूं, मैंने ऑलरेडी इसे कॉपी किया था तो ये पेस्ट कर दिया मैंने। अब यहां पर मैं कर दूंगा इंटर, तो जैसे मैं इंटर करूंगा थोड़ा सा टाइम लेगा ये, और जो भी एरर होगा मेरे Microsoft Store में वो इसे सही कर देगा। जैसे ही ये प्रोसेस कंप्लीट होता है इसके बाद आपको अपने पीसी को एक बार बंद करके चालू करना है, रीस्टार्ट करना है और यहाँ पर स्टार्ट बटन पे आना है और यहाँ पर चाहे तो आप सर्च कर लें Microsoft Store, नहीं तो सामने ही अगर आपको दिख जाए तो उस पर क्लिक करें और Microsoft Store open हो जाएगा। इसके बाद आप यहाँ पर लॉगिन करें और जो भी काम करना चाहते हैं यहाँ पर आप कर पाएंगे। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। Bye bye.